WTC final में पहली इनिंग्स के अंदर Rohit Sharma ने बनाए 15 रन, शुभमन गिल 13 रन, पुजारा 14 रन और दूसरी इनिंग में आकर भी रोहित आउट हुए 43 रनों पे, शुभमन गिल 18 और पुजारा 27।
भाई ये WTC final है,
ये फाइनल चल रहा है और जहां एक तरफ अगर आप सेकंड इनिंग बोलो तो टॉप थ्री इंडिया के जो हैं इन्होंने सौ रन पूरे नहीं बनाए और पहली इनिंग में तो बिल्कुल ही बंटा धार था, पचास रन भी पूरे नहीं मिलाए कुल मिला के।
क्या करे क्या करे, मार भी तो नहीं सकते, प्यार जो करते हैं टीम इंडिया से।
टीम इंडिया से प्यार करते हैं, लेकिन क्या ये लोग टीम इंडिया से प्यार नहीं करते हैं?
यार।
क्या इनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ में नहीं आती है, या फिर ये क्योंकि दो साल के बाद एक रैंडमली एक सिंगल मैच आया था WTC final, तो इनको ये सिंक इन नहीं होता है कि ये भी वर्ल्ड कप फाइनल के जितना बड़ा एक मैच है और इनको जिम्मेदारी से खेलना पड़ेगा।
हम्म भाई जी कहाँ है वो जिम्मेदारी देखो। लेकिन यार सेकंड इनिंग्स के अंदर सिर्फ एक शुभमन गिल है जिनको मैं अनलक्की मानूंगा भाई, वो कैच नहीं थी, वो चीटिंग हुई है, वो पता नहीं अंपायर कौन से चश्मे काले लगा के बैठा था, कौन सा नशा करके बैठा था क्यों।
वो बैठा था वो आयुष्मान खुराना अंधाधुन की शूटिंग कर रहा था, तो वो उसको समझ में नहीं आया तो उसने एकदम से वो कर दिया।
हाँ टना कह रहा वो आउट, मेरे हिसाब से ये हरा बटन है, ये मैं दबा देता हूँ, वो आउट आ गया स्क्रीन पे।
हाँ वो कह रहे बाजे रे बाजे बाजे रे अंधाधुन, तो नहीं नहीं ये कह रहे दाबे रे बटन अंधाधुन,
हाँ बाजे रे बाजे रे बाजे, कहाँ बाज रहा है? दाबे अंधाधुंध बटन दाब दो भाई, तुम दाब दो। ऐसी अंपायरिंग कौन कर रहे हैं?
not out दबाना था आउट दबा दिया, ऐसे कौन करता है भाई?
लेकिन भाई टॉप ऑर्डर ने फिर भी कुल मिला के धोखा दे दिया। शुभमन गिल को हटा भी दो तो भाई जो पुजारा भाई जो पिछले दो महीने से काउंटी cricket खेल रहे हैं, ससेक्स के कप्तान बने बैठे हैं, स्टीव स्मिथ के साथ खेल रहे हैं, तो एक तरफ तो स्टीव स्मिथ भाई धड़ाधड़ मारे जा रहा है, धड़ाधड़ मारे जा रहा है, और एक कुल मिला के दो बैटिंग में इकतालीस रन मारे हैं पुजारा ने, दो बैटिंग लेके।
भाई वो बंदा सौ मार के आगे चला गया, उस उसमें रुक नहीं रहा भाई। इत, इतना ज्यादा रन कैसे बना रहा है भाई कोई? और इसे या ये तो कह रहे थे कि अक्लेमेटाइज्ड हैं और इंडिया, और ये एक वो बंदा है जो इंडिया के लिए सिर्फ और सिर्फ टेस्ट खेलता है और दो महीने से यहीं पर टेस्ट मैचेस फॉर्मेट में ही खेल रहा था।
हाँ बताओ, और और आउट हुए हैं ये टी ट्वेंटी वाले शॉट पे।
हाँ रैम्प शॉट,
हाँ जब आप टेस्ट मैच खेल रहे हो तो आप टेस्ट मैच के तरीके से आउट हो ना। चलो आपने वेल लेफ्ट किया, समझ आता है वो टेस्ट में होता है, लेकिन भाई वो भी आपने बेवकूफी तरीके से किया।
ऑफ स्टिक का आपको अंदाजा नहीं था, इसीलिए आपने वो वेल लेफ्ट करते करते निकल गए।
हाँ
शुभमन गिल ने भी सेम हरकत करी, वेल लेफ्ट करके निकल गए। पहली इनिंग की बात कर रहे हैं।
बताओ,
Rohit Sharma का तो जितनी बार कोई सा भी डिसमिसल देख लो ऐसा लगता है भाई ये वेल लेफ्ट कर रहे थे, नहीं कर रहे थे, क्या कर रहे थे और क्यों ही कर रहे थे।
हाँ
हर शॉट जिस पे आउट होते हैं आप सर पकड़ के बैठ जाओगे, ये बंदा जब सीधे बल्ले से अच्छा खेल सकता है तो ये यहां ऐसी हरकतें क्यों कर रहा है?
स्वीपे मार रहे हैं यार बैठ के।
Rohit Sharma मतलब यार मैं कह रहा हूं कि outside the off stump ball आ रही है, वहां से स्वीप करके फाइन लेग पे भेजना चाह रहे हैं।
हाँ
भाई इतनी गंदी स्वीप तो ऑस्ट्रेलिया वाले भी नहीं कर रहे थे।
बताओ यार कैसी कैसी स्वीप पे हो रही है यार। मतलब हम लोग सोच रहे थे जब तैंतालीस रन हो गए Rohit Sharma के, हमने बोला भाई Rohit Sharma is back in the hitman form, फिर हमने बोला Rohit Sharma is back to the pavilion.
to the pavilion.
हाँ ये यही हुआ क्योंकि Rohit Sharma से ना हो पा रहा है। लेकिन अब देखो Rohit Sharma के, लेकिन इतनी तादाद में फैंस कैसे हैं, मतलब तीन साल से बंदा बिल्कुल गंदा खेल रहा है और उसके इतने फैंस कैसे हैं?
यार देखो सिंपल सी बात है कि अगर आप इस WTC final की भी अगर साइकिल देखते हो तो इंडिया के जो टॉप बैट्समैन है उसमें Rohit Sharma आ जाएंगे, लेकिन विराट कोहली मतलब उनसे नीचे ही आते हैं एवरेज वाइज।
हम्म हाँ
अब क्योंकि वो 21 वाला साल जो था पूरा वो विराट कोहली के लिए कोई बहुत अच्छा नहीं था, फॉर्म उनकी जो रीगेन हुई है वो 2022 से ही होना शुरू हुई है और उसके बाद ही थोड़ा अच्छा कर रहे थे।
अच्छा जी, बहुत खराब था।
लेकिन यार ये जो टॉप अगर तीन है, जहाँ आप अगर ऑस्ट्रेलिया को देखने लगते हो यार, वैसे भी जब पहले केएल राहुल भी थे आपको तब भी लग रहा होता था कि इंडिया का ये क्या चल रहा है।
हम्म। हम्म।
अगर आप बीजीटी में चले जाते हो, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में चले जाते हो, वहां पर भी आपको लग रहा होता था कि ये ओपनिंग तो मतलब खराब है ही है, या तो रोहित उड़ेंगे अभी ये पहले ओवर में या फिर केएल राहुल उड़ जाएंगे।
हम्म।
इंडिया के ओपनिंग ट्रबल्स खत्म क्यों नहीं हो रहे हैं? ये वन टू थ्री ऑर्डर पे क्यों रन बनाकर नहीं दे रहे हैं? क्योंकि इंडिया अभी भी, जब आपको पता है कि 444 रन का आपको मैच जीतने के लिए टारगेट मिला है, इतना बड़ा टारगेट है जो आज तक टेस्ट cricket के अंदर चौथी इनिंग्स में अचीव नहीं हुआ है मैच जीतने के लिए, तो ऑब्वियसली या तो आप यहां से मैच बचा सकते हो या फिर कुछ ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी कर सकते हो कि हिस्ट्री बुक्स में आपका और आपकी टीम का नाम लिखा जाएगा स्वर्ण अक्षरों से।
वाह भाई वाह, ऐसे ही होना चाहिए था भाई। आज तक का हाईएस्ट जो टोटल चेज है वो वेस्ट इंडीज ने किया था, 418 420 रन के आसपास का है। तो 444 तक तो आज तक किसी भी मतलब चाहे वो बाईलैटरल सीरीज हो, चाहे वो कोई फाइनल हो, मतलब फाइनल तो WTC का वैसे ही है। तो इंडिया को भाई देखो हिस्ट्री तो क्रिएट करनी पड़ेगी अगर इस टाइटल को जीतना है तो यार। और मैं तो चाहता हूँ वो ये टाइटल घर आए, और हर बंदा मुझे लगता है हर इंडियन फैन ये चाहता होगा, लेकिन जिस हिसाब से टॉप ऑर्डर के हालात हैं,
यार मैं ये कह रहा हूं वो सही बात है, और मैं इसीलिए कह रहा हूं कि अगर आपको अगर ये भी लग रहा था कि इम्पॉसिबल है उतने रन बनाना, तो कम से कम इतना तो कर सकते थे कि ड्रॉ के लिए भी अगर खेल रहे हो तो टिक्के खेल लो भाई, टिक्के खेलना था आपने और कुछ नहीं करना था।
हाँ?
Rohit Sharma जी इतनी बढ़िया बैटिंग कर रहे थे, इतनी बढ़िया कि मेरा दिल खुश हो गया था। मैंने कहा अब जो है ना वो जो टेंटेटिव रोहित होता था जो शुरू में आके जो बार बार मौके बना के देता था आपको, और वो जो है इस बार नहीं देखने को मिला।
हम्म। वो मौका नहीं बनेगा।
क्लीन शॉट्स लगे, क्लीन शॉट्स जिनमें कोई इफ एंड बट्स नहीं थे, जिसमें कोई चिप शॉट नहीं था, जिसमें कोई भी ऐसा डब, डबल माइंडेड शॉट नहीं था कि मुझे तो लंबा मारना था लेकिन मैं थोड़ा चेक करके खेल लेता हूं, ऐसा कोई टेंटेटिव शॉट नहीं था।
हाँ।
क्लीन क्लियर शॉट्स थे, छक्के मार रहे हो, चौके मार रहे हो, चाहे सिंगल के लिए निकाल रहे हो, सब कुछ। लेकिन Rohit Sharma ने डिसअपॉइंट किया है, अपनी जिम्मेदारियों से पल्ला झाड़ा है। चेतेश्वर पुजारा जो टेस्ट बैट्समैन है वो टी ट्वेंटी के अचानक से स्पेशलिस्ट बनने लगे थे, आती बॉल को जाने देते लेकिन नहीं, उन्होंने बल्ला लास्ट मोमेंट पे, और वो बॉल चली गई थी बॉल पे लेट, इसीलिए जो बैट है बैट का टिप लगा है नीचे, जो नीचे वाली बात होती है, इसका मतलब ये था कि बॉल जा चुकी थी और बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे पुजारा भाई को लगा कर देता हूं ना, क्या पता चला जाएगा।
हाँ। टिप टिप वाला भी, हाँ नीचे वाला एज बिल्कुल, इसको कैरी के ऊपर से निकाल देता हूं, बट वो कैरी के ऊपर से निकल के नहीं, कैरी हो गई वो कैरी तक बॉल।
एग्जैक्टली।
तो भाई वो कैरी होते होते भाई अपना रोना तो निकल गया देखो टीम इंडिया का, लेकिन टीम इंडिया के टॉप ऑर्डर का रोना निकला। अभी पूरी टीम इंडिया का रोना नहीं निकला है क्योंकि भाई रहाणे अभी भी जीवित हैं और Virat Kohli मतलब पिच पे जीवित है,
जीवित है का क्या मतलब है? अरे भाई वो रहाणे मतलब अभी टिके हुए हैं, तो वहीं पे हैं।
मतलब मैच में जीवित है
अबे यार तू तो कैसी बातें कर रहा है यार।
यार, कैसे मैच में जीवित नहीं है?
यार जीव मैच जीवित हो सकता है लेकिन प्लेयर के लिए ऐसा नहीं कहते हैं, मैच खत्म हो जाता है।
मैच मर जाता है क्या फिर? तो खत्म होता है, ऐसे कहता मैच मर गया,
हाँ तो नहीं ना, मैं वही तो कह रहा हूँ, मैच एक बार को आप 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 चांसेस कह सकते हो कि अभी भी चांस जीवित है, चांस हाँ मर गए और क्या, तो चांस तो खोल सकते हैं ना, प्लेयर के लिए थोड़ा ना बोलेंगे।
चांस मर गए, फिर मर गए चांस। तो तो यार प्लेयर मतलब मैच के अंदर जीवित है, ऐसे मैं कोई लाइफ के बारे में थोड़ी बोल रहा हूं।
लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि भाई साहब ये जो इंडिया के लिए अभी बड़ी सारी तकलीफें हैं, इनका करना क्या है मुझे तो समझ में नहीं आ रहा।
हाँ
बाकी क्योंकि अभी 200 इतने सारे रन और हैं, 280, 280 रन है, और अभी इतने रन बनेंगे कैसे?
280 280 रन।
क्योंकि अगर आप आगे की बैटिंग देखने लगते हो, अभी फिलहाल कोहली और अजिंक्य रहाणे जिस तरीके से बैटिंग कर रहे हैं, साठ बॉलों पे चवालीस रन वही बनाया कोहली भाई ने, ये मतलब तिहत्तर के हिसाब से है तो ऐसा लग रहा है कि थोड़ा डिफेंड भी कर रहे हैं और जहां सिंगल डबल निकल सकता है वहां पे वो भी निकाल रहे हैं।
हम्म। और भाई सबसे अच्छी चीज लग रही है मेरे को विराट कोहली की बैटिंग में कि जहां पे स्टार्क जिन्होंने उनकी विकेट निकाली थी उनको वैसी ही बॉल वो डालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन विराट कोहली ने इस बार चौके निकाले हैं स्टार्क के हर ओवर में।
लेकिन विराट कोहली की एक दिक्कत और है कि बोलैंड की कई बॉलें उनको मिस करती हुई गई हैं।
हम्म।
बोलैंड की कई बॉलों पे वो जो इंग्लैंड में जो पुरानी प्रॉब्लम थी विराट कोहली की, outside the off stump touch कर देना, स्लिप पे कैच दे देना, अपना कीपर को कैच दे देना, ये वाली चीजों से मतलब ऑलमोस्ट बचे हैं।
हम्म।
वो किस्मत है या उनकी करेक्टेड टेक्निक है कि लास्ट मोमेंट पे अपने हाथ नीचे कर लो सो that बल्ला टच ना हो जाए। अब ये मतलब ये जो सवाल है, विराट कोहली एक ही ओवर में कई बार बीट हुए थे तो एक बार को वो डर जरूर लगा रहता है कि भाई क्योंकि विराट कोहली अगर चले भी गए तो बाद में आगे कौन है हमें पता नहीं चलता ना, कौन टिकेगा कौन नहीं टिकेगा, एक बड़ी बड़ा सवाल होता है हमेशा टीम इंडिया के आगे।
हम्म।
और दूसरा ये कि अजिंक्य रहाणे अभी फिर से टिके हुए हैं, लगभग मतलब उनसठ उन्होंने बॉलें खेल ली हैं और बीस रन बना दिए हैं और ऑलमोस्ट चौंतीस का उनका जो है स्ट्राइक रेट है।
हम्म।
ये तो पक्का टेस्ट मैच खेल रहे हैं कि भाई मैंने लंगर डाल दिया है, अब मैं आउट, मैं ना खेल रहा हूँ ना मैं कुछ कर रहा हूँ, मैं बस डिफेंड करता रहूंगा।
ये प्रॉपर मैं आज का दिन खत्म कर रहा हूं, चौथा दिन खत्म होते होते विराट कोहली और अजिंक्य रहाणे जो है वो बैटिंग कर रहे हैं। लेकिन इसके बाद अगर इंडिया का अगर आप बैटिंग देखो तो टोटल अभी पांच बंदे हैं इंडिया के पास जो बैटिंग कर सकते हैं, विराट कोहली और रहाणे को मिला के।
यार कहाँ है, कैसे हैं यार? मैं तो उनके देखो अगर ये कोई कोई आपको उम्मीद लगानी है तो आप इनसे एक बार को लगा लो, मैं तो पर्सनली लगाने की मूड में भी नहीं हूं क्योंकि कुछ नहीं पता भाई, उम्मीदें टूट जाती हैं, तो मैं तो कुछ कह ही नहीं रहा इनके बारे में। बाद में अगर आप ये कह रहे हो कि के एस भरत आएगा
के एस भरत आएंगे
तो आके चले भी तो जाते हैं वो।
यार, तो मैं उम्मीद लगाना छोड़ दूं बंदे से जब उसको <laughs> यार लेकिन
मेला और के एस भरत दोनों यही है, के एस भरत दिलों का आता है, आके फिर चला जाता है।
एक बार आके चला देखो भाई पिछली बार भी वो
अब तो दूसरी बार आएंगे फिर जाएंगे भाई साहब, इनको मौके मिलते रहते हैं, आके चले जाते हैं ये।
पहली इनिंग में के एस भरत भी पांच पांच रन बनाकर गए थे, तो भाई के एस भरत भी बिल्कुल टॉप ऑर्डर की तरह हो रखे हैं टीम इंडिया के।
उसके बाद आप कह रहे हो शार्दुल, शार्दुल पिछली बार भी बहुत लकी रहे थे, उन्होंने भाई जितनी बॉलें खाई थी लेकिन लकी रहे थे, ये तो मानना पड़ेगा।
बॉलें खाई भाई उन्होंने,
नो बॉल पे उनकी विकेटें वगैरह भी बच रही थी, सब कुछ हो रहा था, लकी तो थे।
बिल्कुल बची। लेकिन भाई मतलब शार्दुल के पास एबिलिटी है कि वो बैटिंग कर सकते हैं, पचास रन की जरूरत।
अगर किसी पे आप हल्का फुल्का भरोसा कर पाओगे तो वो सर जडेजा हैं।
सर जडेजा, कोहली, रहाणे,
और उन, मतलब वही मैं कह रहा हूं कि मैं अभी इसके बेसिस पे ये नहीं कह सकता कि इनके बेसिस पे 280 रन चेज हो जाएगा, मुझे तो लग रहा है डर,
डर तो है यार, देखो डर तो है। और
क्योंकि आपके टॉप तीन बैट्समैन जो हैं वो भाई 100 रन भी पूरे करके नहीं देते हैं आपको एक इनिंग्स में।
यार टॉप थ्री तो देखो धोखा दिया
कचरा, ये 280 रन होते ही नहीं अगर ये पहली इनिंग्स में कचरा ना करा होता इन्होंने।
यार, सही बात है। अगर वो पहले ही इनिंग के अंदर सवा सौ या डेढ़ सौ रन बना गए होते तो शायद हमारे पास लीड ही पचास साठ की होती, और उसके बाद हम ऑस्ट्रेलिया को अगर आउट कर देते तो शायद बनाने ही साढ़े तीन सौ होते, साढ़े चार सौ के बजाय तीन सौ भी बनाने होते तो भाई डेढ़ सौ रन कम, सोचो दो सौ अस्सी के बजाय आपको शायद एक सौ चालीस रन बनाने या एक सौ तीस बनाने होते एक दिन के अंदर।
भाई 300 ही होते। और और फिर लग रहा होता कि भाई अब तो ऑस्ट्रेलिया प्रेशर में है,
अब ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया प्रेशर में रहती है यार, और उसके बाद वो सारी कोशिशें करती।
चीटिंग पे उतर आए हैं, और क्या बोले इससे ज्यादा।
अब मतलब सोचो अभी तो 444 के टोटल था, तब चीटिंग करने पे आ गए। अगर सोचो 300 होता तो तो उनका रोना निकल जाता।
भाई फिर तो वो बोलते कि नो बॉल है मतलब ट्राई बॉल है, ये वो सारे जितने मतलब चीटिंग के तगड़े हो सकते हैं, वो जो आके मतलब बंदे को मैन हैंडल कर रहे होते थे, आके गालियां दे रहे होते थे, पुरानी ऑस्ट्रेलिया की टीम जो होती थी, वो सारे फंडे अपना रहे होते हैं लोग।
मैं हाँ। हम्म। बताओ अपना सकते थे, लेकिन भाई क्या इंडिया हार की कगार पर है, ये आप बताओ यार कमेंट सेक्शन के ऊपर। मतलब
और ये टॉप थ्री वाले कब सुधरेंगे ये भी प्लीज कमेंट से बता दो, क्योंकि मेरे पास जवाब नहीं है इसका, आप ही बताओ।
बदलाव कर दे क्या, Rohit Sharma को हटा दे क्या? <laughs> ये भी आप बता सकते हो कमेंट में। वैसे हेट तो हम नहीं करते, ऐसा कोई बात नहीं। अगर आप लव करते हो Rohit Sharma को तो भी बता दो कि Rohit Sharma बहुत बढ़िया कर रहे हैं। मेरे हिसाब से तो बहुत बढ़िया नहीं कर रहे हैं, लेकिन भाई WTC के ऊपर जितना भी कंटेंट एक दिन का बचा है वो हम फिर आपके लिए लेके आएंगे। और लाइव भी हमारे साथ जो है वो आप जुड़े रहिए, हमेशा Uncut के साथ जुड़े रहिए, हमारी वीडियो देखते रहिए। मेरा नाम है प्रशांत कपूर और आप देख रहे हैं Uncut.
मैं हूं अभिषेक मनचंदा, Uncut.